गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड बैठे हुए हैं गार्डन में और पुलिस आ गई रंग में भंग डालने के लिए। जी हाँ, हम रोमांस की बात नहीं करेंगे, हम कानून की बात करेंगे। आखिर कपल के क्या कानूनी अधिकार होते हैं उसके बारे में जानना आवश्यक है, ज़रूरी है। इस वीडियो में ज़रा हम समझते हैं कि भारत के संविधान के द्वारा क्या-क्या कायदे, कानून, नियम ऐसे बनाए गए हैं जो कानूनी तौर पर कपल को यदि पुलिस परेशान करे या कोई और व्यक्ति परेशान करे तो उनके अधिकार का हनन समझा जाएगा। ज़्यादातर ऐसे मामले होते हैं जहां पर किसी दल के लोग, आपने सुना होगा बजरंग दल के लोग या किसी और संगठन के लोग परेशान करते हैं किनको, कपल को, जो गार्डन में बैठे हुए हैं, कोई अभद्रता नहीं कर रहे, किसी और तरीके का ऐसा कोई काम नहीं कर रहे जो कि एक तरीके से न्यूसेंस हो, पब्लिक को तकलीफ देने लायक हो, लेकिन उसके बावजूद कई सारे दल उनको परेशान करने के लिए आ जाते हैं और साथ ही साथ पुलिस भी उनको परेशान करती है। जबकि पुलिस को यह जानना चाहिए कि भारत के संविधान के द्वारा कपल्स को भी कुछ अधिकार दिए गए हैं और ये अधिकार दिए गए हैं आर्टिकल 19 जो कि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, आर्टिकल 20 जो कि protection in respect of conviction of offence, जहां पे आपने अपराध नहीं किया उस कंडीशन पर आपकी बेवजह की का आपको परेशान या आपकी गिरफ्तारी नहीं करी जा सकी। आर्टिकल 21 जो कि आपकी पर्सनल लाइफ एंड लिबर्टी के बारे में बात करता है, जो आप जैसे जीना चाहें, जैसे रहना चाहें आप रह सकते हैं, उसका आपको संवैधानिक अधिकार आर्टिकल 19 में दिया गया है, 21 में दिया गया है, right, right to life and personal liberty. तो ये जो तीनों ही आर्टिकल हैं, अगर आप आर्टिकल 19, 20 और 21 की बात करें तो बेवजह का पुलिस या कोई ऐसा ग्रुप आपको परेशान नहीं कर सकता जब कभी आप किसी गार्डन में बैठे हों या कि किसी होटल में जाते हैं। तो जब तक कि आप न्यूसेंस ना क्रिएट करें, जब तक कि पब्लिक को इनकन्वीनियंस कॉज ना करें, तब तक आपको नहीं परेशान किया जा सकता। फेसबुक में आपने एक दो नहीं कई वायरल वीडियो देखे होंगे जहां पर लोग कॉन्फ्रंट कर रहे हैं, लोग पूछ रहे हैं पुलिस वालों से कि आपको ये ताकत, ये कानून में आपको कहां से पावर मिल गई कि आप नैतिकता के आधार पर कपल्स को परेशान करना, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड को, लड़का लड़की को परेशान करना शुरू कर दें। ऐसा ही एक वीडियो वायरल आपने देखा होगा जहां पर पुलिस का संस्कारी एक्ट आपको दिखा और कई सारे मामले जहां पर रेड करती है पुलिस, होटल के कमरों में जाती है, रेड करती है, परेशान करती है कपल्स को बेवजह का। और क्यों? उसके पीछे कारण केवल ये, उनकी नैतिकता उसके पीछे कारण नहीं है। नैतिकता तो वहीं उनकी धरी जाती है जब वो 100, 200, 500 रुपये में बिक जाते हैं। तो नैतिकता की बात छोड़ देते हैं, कानून की बात करते हैं और कानून इस बात की इजाज़त, परमिशन नहीं देता, क्योंकि भारत का जो संविधान है वही इस बात के खिलाफ है कि आप कपल्स को परेशान करें जब उनकी 18 वर्ष के ऊपर आयु है, जब वो बालिग हो चुके हैं, और उस कंडीशन पर अगर उनका कोई भी एक्ट जो न्यूसेंस नहीं है, पब्लिक को इनकन्वीनियंस कॉज नहीं करता, पुलिस कोई भी दल आपको परेशान नहीं कर सकता। हालांकि कुछ एक्ट ऐसे हो सकते हैं जिसे इमोरल कहा जा सकता है समाज की नज़र में, लेकिन कानून उसे इमोरल या अनैतिक नहीं समझता और इलीगल नहीं समझता। दोनों अलग-अलग बात हैं। जैसे unmarried couples होटल में जाते हैं, कमरे में जाते हैं, इसे समाज के दायरे में आप अनैतिक समझ सकते हैं, लेकिन उसके बावजूद ये कानून की नज़र में गलत नहीं है। कैसे? किसी अन्य वीडियो में ज़रूर बात करेंगे। काफ़ी सारे ऑपरेशन जो पुलिस के द्वारा किए जाते हैं जो कि संस्कारी एक्ट के खिलाफ हैं, या कि मजनू, ऑपरेशन मजनू मुंबई, मुंबई पुलिस 2011 का आपने सुना होगा, लाठी डंडे मारती थी, उठक बैठक लगवाती थी और परेशान करती थी कपल्स को। उसके पीछे कारण तो ठीक था कि विमेन हरासमेंट नहीं होना चाहिए, लड़कियों को जो तंगी होती है, परेशानी होती है, वो सब नहीं होनी चाहिए, जो आवारा लड़के होते हैं वो सब, लेकिन इसके दायरे में समंदर के किनारे बैठे कपल्स को भी परेशान किया जाता था, उठक बैठक लगवाई जाती थी, मुर्गा बना दिया जाता था, अनेक तरीके से पनिशमेंट दिया जाता था और इसके एवज़ में मोटी रकम भी उनकी जेब खाली करने के तौर पर ले ली जाती थी। ये सारा कुछ गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि वापस मैं रिपीट आपको करना चाहता हूँ, वापस से कहना चाहता हूँ कि आर्टिकल 19, 20 और 21, जहाँ पर freedom of speech and expression article 19 कहता है, 20 ये कहता है कि आपको किसी भी ऐसे कानून जहाँ पर आपने कोई अपराध नहीं किया, आपकी गिरफ्तारी नहीं होएगी। आर्टिकल 21 आपको खुद की परमिशन देता है, आपको इजाज़त देता है, आपको लाइफ टू पर्सनल लिबर्टी, आप कैसे रहना चाहें, आप क्या करना चाहें, आपको उसकी स्वतंत्रता देता है। तो ये सारे जो अधिकार हैं ना, अगर पुलिस आपको परेशान करती है तो कपल्स, बीइंग अ कपल, ये आपके कानूनी अधिकार है, जो संवैधानिक अधिकार हैं, उसका हनन एक तरीके से होता है। पार्क में बैठें, होटल में जाएं, कुछ भी करें, संस्कारी एक्ट तो एक बात की बात है, लेकिन कानूनी तरह से यदि देखा जाए तो कानूनी तराजू में आपने कोई भी अवैध काम, इलीगल काम नहीं किया है, ये बात हमको समझनी पड़ेगी। अब कौन-कौन से कानून अलग भी हैं जो संविधान को छोड़कर और बनाए गए हैं जो कपल्स को प्रोटेक्ट करते हैं। होटल्स की बात करें, अगर आप कहीं भी पकड़े जाते हैं या आपको कोई पुलिस वाला परेशान कर रहा है तो आपके पास में क्या लीगल रेमेडी राइट्स अवेलेबल हैं, उसके बारे में भी ज़रा हम बात करेंगे। बने रहिएगा अंत तक। Online Legal Advice की शुरुआत आपने की थी अशोक पांडे के साथ इस वीडियो में। आप सभी का कीमती महत्वपूर्ण समय जो आप मुझे हमेशा देते हैं इसके लिए धन्यवाद। किसी परेशानी के लिए अगर आप करना चाहें बात, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डिटेल में लिंक है जहां से डायरेक्ट अपॉइंटमेंट बुक करके भी आप कर सकते हैं बात। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ और सुरक्षित रहें।